दोस्तों कि आप जानते हैं कि इस गिरह पर 3000 से अधिक परकार के साप रहते हैं इन में से करीब 600 परजाती जहरीली हैं और इससे भी कम संख्या में सबसे जहरीले साप मोजूद हैं हाला कि दुनिया में सबसे जहरीले साप कौन से हैं और क्या इने इतना खतरनाक बनाता हैं? हम जानेंगे इस वीडियो में सबसे जहरीले सापों को मापने के लिए व्यज्ञानिकों ने एक परिक्षन का उप्योग किया जिसे मीडियन लीथल डोज वे लडी 50 भी कहा जाता हैं इस माप के संख्या जितनी छोटी होगी साप उतन नमबर 5 ब्लैक मामबा दोस्तो यह साप दुनिया के कुछ सबसे जहरीले सापों में से एक हैं इसका नाम ब्लैक मामबा इसके सरीर के कारण पड़ा क्योंकि इसका पूरा सरीर काला होता है यहां तक कि इसके मूग के अंदर का रंग भी काला होता है यह साप अफरीका के जवाँ में भी उठा सकता है। यहां साप बार-बार अपने Bureau को काटता है। इसके काटने की बाद करें तो इस साप के दातों में बेहत घातक जहर होता है। जबकि इनके एक बार काटने से इसयोता से चार सो मिली-गराम जहर इंजैच कर सकता है आम व्यक्ति इसके काटने के 6-14 घंटे के भीधरी मर जाता है वास्ता में अधिकान स्लेक्षन 10 मिनट में भी दिखने लगते हैं जिससे यह साप काफे डरावना हो जाता है ब्लैक मामबा के काटने में एनलोजिस कारक भी होते हैं जो इसके पीडितों को ऐसा महसूस क हैं आस्ट्रेलिया में पाया जाने वाला यह साप अपने जहर के कारण होने वाले सबसे अधिक मोतों के लिए जिम्मेदार है यही कारण है कि इस साप का 3 मिलीग्राम जहर ही किसी व्यसक इंसान को मार सकता है यह साप आबादी वाले छेतरों में ज्यादा पाए जाते हैं जिससे लोगों की मलने की संख्या बढ़ जाती है इस साप का जहर बोड़ी में जाते ही खून को गाड़ा करना शुरू कर देता है जिससे सरीर में खून के ठक्के बन जाते हैं और हर्ट फिल होने का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए साप के काटने के बाद आदे गंटे के अंदर इलाज मिलना चरूरी है नंबर तीन फोरेस्ट कोब्रा किंग कोब्रा का एक चचेरा भाई है जिसके एक बार काटने पर ही वह इंसान को मोट के घाट उतार सकता है वास्ता में फोरेस्ट कोब्रा के पास एक ऐसा जहर है जो कि एक मिलिग्राम में 65 इंसान को मार सकत आफ्रीका में इस्तित यह सांप अधिकतर जंगलों में पाया जाता है यह कभी कबार ही इनसानों के संपर्ख में आता है हाला कि यदि आपको फोरेस्ट कोबरे द्वारा काट लिया जाता है तो गंधीर लक्षन 30 मिनट से भी कम समय में दिखने लगते हैं अंगों का काम ने करना और लकवा मार जाना इसमें आम है इसलिए तुरंत इलाज मिलना जरूरी होता है नमबर दो, Coastal Taipan Coastal Taipan पूरे आश्ट्रेलिया में पाया जाता है जो की जादतर समुद्री के पास ही रहता है इसलिए से Coastal Taipan कहाते है Coastal Taipan को कोमन Taipan के रूप में भी जाना जाता है यह साथ एक बार काटने से 56 लोगों की जान ले सकता है अन्य जहरीले सापों की तुन्ना में यह साप काफी कम लोगों की जान लेता है लेकिन इसका जहर अन्य सापों के मुकाबले काफी घातक है यदि आपको कोस्टल ताइपैन ने काट लिया है तो विस में पाए जाने वाले इसके निरो टॉक्सिन आपके सरीर को जीवन भर के लिए बदल सकते हैं यहां तक की जिन लोगों को काटे जाने के दो घंटे के भीधर इलाज भी मिला उनके भी सांस लेने में दिक्कत वे गुर्दे खराब होने जैसी दिक्कते सामने आई और ऐसे कई मामले भी सामने आई जहां पीडितों ने एक घंटे से भी कम समय में अपना दम तोड़ दिया इसलिए साम के काटने पर तुरंत इलाज मिलना जरूरी है और नमबर एक इनलेंड ताइपेन जी हाँ दोस्तों इनलेंड ताइपेन दुनिया का सबसे जहरी लाओ और घातक साम है इनलेंड ताइपेन का 40 मिली ग्राम जहर लगबग 300 मनुस्टों को मार सकता है यह नेकेवल 80% से अधिक जहर एक बार काटने में उगल देता है बल्कि बार बार काटने की सम्दा भी रखता है हलाकि इस सक्ति के बावजूद इनलेंड ताइपेन को काफी सरमिला साप माना जाता है यदि आपको इस ताइपेन ने काट लिया है तो एमरजेंसी मेडिकल की तलास करना जरूरी है इस साप के जहर में इतना सक्तिसाली नियूरो टॉक्सिन होता है जो एक पूर्ण विक्सिर व्यक्ति को 45 मिनट से भी कम समय में मार सकता है इसके लक्सनों में लक्वा, मान स्पेशियों का टूटना, आख, कान, नाख और मूं में से खूनाना और गुर्दे का काम ने करना जैसे दोस्सामिल है तो दोस्तों, ये दे दुनिया के सबसे जहरी ले और गहां तक साब दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छी लेगी हो तो वीडियो को लाइक और सेल जरूर करें उस चैनल को सब्स्ट्राइब करके बैर आइकन जरूर दबाने ताकि आपको ऐसे वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में थैंक यू